Sahitya Nidhi में आज सुनिए वरिष्ठ कथाकार जयशंकर की लिखी हुई कहानी, जो कुछ खो गया। ये कहानी कथादेश मासिक पत्रिका के जून 2024 के अंक में छपी है। दिल्ली से बरसों से प्रकाशित हो रही इस पत्रिका के संपादक श्री हरिनारायण जी हैं। प्रस्तुत है कहानी, जो कुछ खो गया। पिछले 20 बरसों में रेलवे स्टेशन ही नहीं, उसके आसपास का भी बहुत कुछ बदल चुका था। टैक्सी में बैठे हुए सात आठ मिनट भी नहीं हुए होंगे कि गौरी ने महसूस किया कि वो बीस बरस के बाद अपने बचपन के शहर में नहीं, एक बदल चुके, बड़े और घने हो चुके शहर में आई है। गौरी को यह भी लगा कि ज़िंदगी में बहुत कुछ छूट जाने के बावजूद कितना कुछ रहता है जो कभी नहीं छूटता, शायद छूट ही नहीं सकता है। हम इमली के उस पेड़ के पास कुछ देर रुक सकते हैं? यस मैडम, टैक्सी को फेंस के पास खड़ा करना पड़ेगा। कभी वो इसी पेड़ के नीचे अपने दादा या दादी के साथ सुबह या शाम के वक्त बैठे रहा करती थी। इसी पेड़ के तने पर हरे रंग का बक्सा रखा रहता था। पड़ोस में एक पीर की मज़ार थी। होटल की दीवार घड़ी में आठ बज रहे थे। गौरी ने अपने रूम में अपना हैंडबैग रखा। डाइनिंग हॉल में कॉफ़ी और नाश्ता लिया। कुछ ही देर में उनकी टैक्सी न्यू कॉलोनी की तरफ़ बढ़ रही थी। गौरी की निगाहों में मार्च की सुबह की धूप में बरसों पुराना बूढ़ा हो चुका मकान खड़ा था। दीवारों का पलस्तर झरा हुआ, मुंडेर के आसपास उग आई झाड़ियाँ, बेरंग दरवाज़ा, खिड़कियों के टूटे हुए ग्लास। कुछ देर मकान की तरफ़ देखते देखते गौरी की आँखें गीली हो गईं। वो सोलह बरस बाद उस मकान को देख रही थी, जिसमें उसने अपनी ज़िंदगी के शुरुआती बीस बरस बिताए थे, उसकी अम्मा के गुजरने के बाद के कुछ दिनों तक। तब यहाँ बाजू में पुष्पा प्रेस हुआ करता था, ईसाई मिशनरियों का प्रेस। प्रेस के सामने पीपल का बड़ा सा पेड़ और उससे सटा हुआ ग्राटो, जहाँ मोमबत्तियाँ जलती रहती, प्रार्थना में सिर झुकाए हुए लोग खड़े नज़र आते। मकान के कंपाउंड के बाजू में छोटी सी सड़क जाती थी, जिस पर इमली के कुछ पेड़ लाइन से खड़े रहते। अब प्रेस की जगह पर नेशनल गैरेज खड़ा हुआ है। गौरी गैरेज के छत के नीचे खड़ी हुई अपने पुराने मकान की तरफ़ देख रही है। उस मकान में कौन रहते हैं? मैं नहीं जानता। बाबूजी आते ही होंगे, वे यहीं के हैं, आप उनके ऑफिस में बैठ सकते हैं। ये लड़का गैरेज में मैकेनिक होगा। उसकी हाफ शर्ट की जेब के करीब लाल रंग से नेशनल गैरेज लिखा हुआ था। गौरी के साथ रात भर की ट्रेन की यात्रा की थकान थी, वो कुर्सी पर बैठ गई। मेज पर अंग्रेजी और मराठी के अखबार थे। उसने अंग्रेजी अखबार को उलटना पलटना शुरू किया। एक जगह पर गौरी की तस्वीर आज उसके पत्रकारिता विभाग के एक सेमिनार में शामिल होने की खबर थी। प्रोग्राम को ग्यारह बजे शुरू होना था, अभी आठ बज रहे थे। वो दस बजे तक होटल लौट सकती थी।
गैरेज के मालिक को गौरी ने अपना परिचय दिया। इस शहर में आने, इस जगह पर आने का कारण बताया। गौरी को कुछ देर इंतज़ार करना पड़ा। गैरेज के अधेड़ उम्र के मालिक को पूजा करनी थी। वो ऑफिस के दरवाजे के पास खड़ी रही। बंगाली परिवार रहता है वहाँ। बंगाली बाबू पिछले साल ही नहीं रहे। उनकी अम्मा और पत्नी रहते हैं अब इस मकान में। मैं आपको उनसे मिला देता हूँ। बड़ी मेहरबानी होगी, गौरी ने कहा। बस पाँच मिनट पूजा को लगेंगे। आप आराम से करें, मैं बाहर आपका इंतज़ार करती हूँ। पुराने मकान की खिड़की पर टंगा फीका पर्दा सुबह की हवा से उड़ रहा था। कभी इसी खिड़की पर खड़े हुए गौरी अपना शाम का थोड़ा सा वक्त बिताया करती थी। बाबू आते ही होंगे, अम्मा कहती थी। चाय का पानी चढ़ा दिया है, गौरी खिड़की के पास से कहती। कुछ खाने के लिए है? टोस्ट रखे हैं। लगेगा तो उपमा बना दूंगी। बाबू अपने साथ कुछ लाएंगे। बाबू आते और दादा दादी, अम्मा, बाबू और गौरी एक साथ चाय पीते, नाश्ता करते। छोटा भाई बाहर रहता, वो स्कूल से स्विमिंग पूल चला जाता, उस पर तैराकी का भूत चढ़ा हुआ था। गैरेज के मालिक ने गौरी को मिसेस घोष के दरवाजे पर छोड़ दिया। उसके बारे में बताकर वे गैरेज की तरफ लौट गए। घर के बरामदे में एक लंबी चौड़ी मेज रखी थी। उस पर किताबें, कुछ बक्से और अखबार पत्रिकाएं रखी हुई थीं। गौरी ने मेज के करीब अपनी चप्पल उतार दी। बरामदे के दरवाजे से ही सफ़ेद दीवार पर टंगी काली की बड़ी सी तस्वीर नज़र आ रही थी। ड्राइंग रूम की दीवारों पर परमहंस, विवेकानंद और रविन्द्रनाथ की तस्वीरें टंगी थीं। मिसेस घोष औसत कद की सांवली, बुढ़ापे को छूती हुई औरत थी। गौरी के सामने पानी का गिलास रखकर वे सामने के दीवान पर बैठ गईं। हम इस घर में रहते थे। अपनी कॉलेज की पढ़ाई तक मैं यहीं रही, गौरी ने बताया। आप चाय पियेंगी या कॉफ़ी? मैंने होटल में नाश्ता कर लिया था, यहाँ कुछ देर बैठूंगी। ज़रूर, अभी तक अम्मा और मैंने भी चाय नहीं ली है, मैं अभी लौटती हूँ। मिसेस घोष किचन में चली गईं। गौरी खिड़की के पास। शीशम का पेड़ कट चुका था, उस जगह पर गैरेज से जुड़ी कुछ चीज़ें पड़ी थीं। घर के आसपास अपार्टमेंट्स खड़े हो गए थे। एक कतार में खड़ी दर्जी, नाई और धोबी की दुकानें नहीं रही थीं। जहाँ लकड़ी का टाल लगा हुआ करता था, वहाँ रेस्टोरेंट नज़र आ रहा था। आप लोग यहाँ कब आए? गौरी ने पूछा। तीन साल हो रहे हैं। आपके पहले यहाँ कौन रहा था? एक पारसी बुढ़िया थी, उनकी बेटी ने हमें कुछ दिनों के लिए किराए से दिया था। हम पीछे अपना मकान बनवा रहे थे। बन गया? नहीं, पिछले साल मेरे पति नहीं रहे। मेरे दोनों बच्चे पूना में नौकरी कर रहे हैं। जून तक हम दोनों भी पूना चले जाएंगे। और ये मकान? जून में यहाँ पर नर्सिंग होम का बनना शुरू हो जाएगा। ये अच्छा रहा, गौरी ने मन ही मन कहा। इस शहर में वक्तव्य देने के लिए आने का मन बनाने में यहीं कभी अपने घर होने का ख्याल भी छिपा हुआ था।
खिड़की से धूप की लकीरों का आना शुरू हो गया। उन चमकीली लकीरों पर धूल के कण तैर रहे थे। मिसेस घोष की सास ने उन्हें आवाज़ दी थी। गौरी को अपना वक्तव्य के लिए कुछ पॉइंट्स उतारने थे। नहाना भी था। वो होटल से नाश्ता करने के बाद यहीं आ गई थी। दूसरी तरफ की खिड़की के करीब खड़े हुए इमली के पेड़ के जंगलीपन, आवारापन को देखते हुए गौरी ने याद किया कि इसी सकरी सड़क से वो साइकिल से स्कूल जाया करती थी। दादी दरवाजे पर खड़ी रहती, वो उनकी तरफ देखकर अपना एक हाथ हिलाती। कितने बरसों के बाद आई दादी की याद, पुरखों की याद, मृतकों की याद इसी तरह अचानक घेर लेती है। वैसे हम मृतकों को याद नहीं करते हैं, उनकी याद बरबसी किसी चीज़, किसी दरवाजे, किसी आंगन को देखकर आ जाती है। क्या मैं शाम को भी यहाँ कुछ देर के लिए आ सकूँगी? इसमें पूछने की क्या बात है। मुझे अपने लेक्चर को तैयार करना है, इस घर में कुछ देर बिताना चाहती हूँ। तुम रात का खाना हमारे साथ ही खाना, स्टेशन यहाँ से नज़दीक है। आपको तकलीफ़ होगी। तुम मेरी बेटी की उम्र की होगी, मुझे अच्छा लगेगा। वो होटल लौट रही थी। ऑटो में उसके साथ दादी के साथ बीता हुआ वक्त भी बैठ गया। फिर दादी के पड़ोस में माँ की यादें भी आकर बैठ गईं। गौरी की माँ मिडिल स्कूल तक ही पढ़ी थी। अम्मा में एक बात थी, वो खामोशी को पढ़ लेती थी, शब्दों को पहचान लेती थी। गौरी शाम के धुंधलके में खिड़की के पास देर देर तक खड़े हुए शाम को ढलते हुए, तारों को निकलते हुए देखा करती थी। कुछ देर मुन्ना के साथ बाहर क्यों नहीं निकल जाती? अम्मा कहती। बाहर? गौरी चौंक जाती, जैसे बाहर को जानती ही नहीं है। बाहर कितना कुछ खड़ा रहता, भीतर के उजाड़, अंदर के सन्नाटे से कितना कुछ अलग थलग। उन दिनों गौरी जो कुछ भी थोड़ा बहुत सोच समझ पाती थी, उसे कह पाना उसके लिए मुश्किल बना रहता। उससे पूरा वाक्य कहा नहीं जाता। एकदम जाने पहचाने शब्द भी जुबान पर आने से कतराते। इस वक्त वो पूरे आधे घंटे का अपना वक्तव्य तैयार कर रही है, वो भी अंग्रेजी जैसी पराई भाषा में, अपने पत्रकार बनने, पत्रकार होने की चुनौतियों को लेकर, अपने जर्नलिस्ट की 20 साल की लंबी अराजक सी यात्रा के बारे में। वक्तव्य तैयार हो जाने के बाद गौरी प्रेस क्लब के लिए तैयार होने लगी। तैयार हो जाने के बाद उसने रिसेप्शन पर कॉफ़ी का ऑर्डर दिया। होटल के कमरे की घड़ी दस बजा रही थी। वो खिड़की के करीब से नीचे की गली की तरफ देखने लगी। गौरी ने सोचा कि एक उम्र तक आने के बाद ही जीवन में अपने से बड़ी किसी चीज़ को देख पाना संभव होता होगा। ये आदमी का अपने से बाहर निकलने का, अपने से परे जाने का वक्त होता होगा। हवा में गर्मियों के उतर आने की गंध थी। गली की हवा में कागज़, पत्ते और धूल के कण उड़ते नजर आ रहे थे। कोई भी अपनी पूरी ज़िंदगी अकेले नहीं काट सकता, अम्मा कहती। तुम मेरे साथ रहोगी और मेरे जाने के बाद? अब तो भाई भी नहीं बचा।
छोटे भाई के अकस्मात चले जाने, पानी में डूब जाने की बात से ही माँ बेटी सिहर जाते। नदी में भाई की लाश को खोजने का समूचा दृश्य दोनों की निगाहों में घूम जाता। मुन्ना स्कूल के अपने दोस्तों के साथ एक ग्रामीण नदी में तैरते हुए डूबा था। बारिश के बाद के दिनों की बैन गंगा नदी में। खबर सुनते ही दादी बेहोश हो गई। दादी परिवार के लोगों के साथ अम्बोरा नहीं जा सकी थी। अम्बोरा में तीन नदियों का संगम था, जहाँ भाई डूबा था। भाई की नदी से बाहर लाई जाती लाश को देखने के बाद ना बाबू पहले जैसे रहे और ना ही अम्मा। अगस्त की उस सुबह में दोनों के भीतर कुछ बुरी तरह टूट गया था। उसी साल अक्टूबर में दादी नहीं रही। दिसंबर में बाबू को हार्ट अटैक आया और जनवरी में वे अपने बेटे और माँ के गम में चले गए। इन दिनों में, ऐसे दिनों में ही गौरी अचानक एक वयस्क में बदल गई। एक झटके में उसका किशोरपन उससे छूट गया, छितर बितर गया। वो अपने परिवार की संरक्षक बन गई। अपनी बारहवीं की पढ़ाई के साथ साथ शाम के समय के स्टेशनरी की दुकान में सेल्स गर्ल की हैसियत से काम करने लगी। दादी की पेंशन का मिलना बंद हो गया था। बाबू की प्राइवेट नौकरी में पेंशन का प्रावधान नहीं था। गौरी का वक्तव्य ठीक ठाक ही रहा। ज़्यादातर श्रोता युवा थे, बीस इक्कीस की उम्र के। इस शताब्दी की शुरुआत में जन्मे, मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट और मेट्रो रेल के बीच पले बढ़े हुए। उनके लिए गौरी की बातें बहुत ज़्यादा नई, मौलिक और उपयोगी नहीं रही होगी। किसी भी समाज के जीवन में बीस वर्षों का अंतराल बड़ा और निर्णायक अंतर होता है। आपको लगता है कि आने वाले दिनों में समाज में पुस्तक की कोई जगह रहेगी? एक छात्र ने पूछा था। सवाल पूछते हुए छात्र के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान, हल्की सी हिकारत के भाव को महसूस किया था गौरी ने। उसे याद आया कि उसने अपने व्याख्यान में पत्रकारिता की कुछ देशी विदेशी किताबों को पढ़े जाने का अपना सुझाव साझा किया था। उसने सवाल का छोटा सा जवाब दिया। उसे लगने लगा था कि उन छात्र छात्राओं की उसके अपने वक्तव्य के लिए न ज़्यादा लालसा रही थी और न कोई जिज्ञासा। उनके लिए ये सब उनके प्रबंधन का अपना एक रूटीन, अपना एक चोचला रहा होगा। उसने आयोजकों की एक दो औपचारिकताओं को पूरा करने के बाद कहा था, मुझे शाम को न्यू कॉलोनी जाना है। पाँच बजे यहीं प्रेस के लोगों के साथ चाय की व्यवस्था की गई है, आप यहाँ से जा सकती हैं। आपकी ट्रेन नौ बजे जाती है, गाड़ी आपके पास रहेगी ही। ठीक है, मैं लंच के बाद होटल चली जाऊंगी, एक आध घंटा आराम कर लूँगी। तीन बजे के करीब वो अपने होटल के कमरे में आ गई। होटल के कमरे में उसके साथ अपने बीस बरस पुराने जीवन की यादें भी लौटी थीं। उसने अपने बचपन के उस मकान को क्या देखा और बचपन का जीवन उसके संग संग चलने लगा। स्मृति भी क्या कमाल की चीज़ है, वो कब और कहाँ आदमी को घेर लेगी इसको जाना ही नहीं जा सकता।
गौरी ने वक्तव्य देते देते भी चौसर के उन मोहरों को याद किया था, जिनके करीब दादा और दादी बैठे रहते थे। बाजू में पानी भरे हुए गिलास रहते, हाथ का पंखा और पान का पीतल का पिटारा। उसका छोटा भाई दादा दादी के पड़ोस में कस्तूरबा लाइब्रेरी से लाई गई कॉमिक्स पढ़ता रहता था। प्रेस क्लब में पत्रकारों के साथ चाय पर बीता समय भी गौरी को नीरस, निराशाजनक जान पड़ा। माहौल में गंभीरता नहीं रही। इधर के राजनैतिक वातावरण को लेकर ना कोई चिंतित नजर आया और ना ही उत्सुक। लोग एक दूसरे से बात करते रहे। गौरी के अनुभवों को सुनने में किसी को भी ज़्यादा दिलचस्पी नहीं थी। एक बुज़ुर्ग पत्रकार ने कहा, अब इस देश का कुछ नहीं हो सकता। एक महिला पत्रकार बोली, आजकल अखबार पढ़ता कौन है? प्रेस क्लब बन जाने से बैठने के लिए जगह मिल गई। इस तरह की बातों में एक घंटा बीत गया। गौरी का मन अपने बचपन के मकान में दोबारा लौटने को था। इस बार वो अपने कैमरे से उस मकान की कुछ तस्वीरें भी लेने की सोच रही थी। अंधेरा घिर जाने से तस्वीरें प्रभावित हो सकती थीं। वैसे भी पत्रकारों के बीच में बैठे हुए उस रेलगाड़ी के कंपार्टमेंट में यात्रियों के बीच होती उखड़ी उखड़ी काम चलाऊ वक्त काटने के लिए की जाती बातचीत का ही एहसास मिलता रहा था। गौरी जब न्यू कॉलोनी के बरसों पुराने मकान के सामने पहुंची, तब मार्च की शाम का उजाला बना हुआ था। उसने मिसेस घोष और उनकी सास की मकान की सीढ़ियों पर बैठे हुए तस्वीरें खींची थी। वहीं अपनी एक तस्वीर खिंचवाने के लिए गैरेज के एक मैकेनिक की मदद ली थी। मैं और मेरा छोटा भाई इसी जगह पर खेला करते थे। अब वो क्या कर रहा है? वो अब नहीं है। मैं जब सत्रह बरस की थी तभी वो इस इलाके की एक नदी में डूबकर मरा था। मिसेस घोष के चेहरे पर विषाद उतर आया। उनकी सास के कानों तक गौरी के शब्द पहुंचे ही नहीं थे। उसके मरने से हमारा पूरा घर ही टूट गया था। शायद इस घर को बेचने का ख्याल भी उसकी मौत से आया होगा। तुम आ ही गई हो, तब एक दो दिन यहीं क्यों नहीं रुक जाती? अभी मुश्किल से निकल पाई, वहाँ मेरी बेटी बीमार है, उसको छोड़कर आना मुश्किल रहता है। आपके पति क्या करते हैं? गौरी चुप रही थी। मिसेस घोष के सवाल का जवाब बहुत लंबा और नीरस हो सकता था। उसने खामोश रहना ही ठीक समझा। अपनी यात्रा के इन क्षणों को वो मैला नहीं करना चाहती थी। तुम्हारे लिए खीर बनानी है। आपको तकलीफ़ होगी, लेकिन मैंने बंगालियों की खीर की बहुत तारीफ़ सुनी है। तुम माँ के पास बैठो, मैं अभी आती हूँ। बुढ़िया को बहुत ही कम सुनाई देता था। उसे गौरी का वहाँ होना समझ में भी नहीं आ रहा था। बड़ी देर तक वो उसे अपनी नातिन समझती रही थी। मिसेस घोष ने बताया भी था कि अब उनकी सास की याददाश्त बहुत कमज़ोर हो गई है। उनके लिए दिन और रात सब बराबर हैं। वो अपनी बहू को कभी अपनी बहन, कभी सास और कभी देवरानी समझने लगती हैं। बुढ़ापा अपने लिए ही नहीं, अपने साथ रह रहे लोगों के लिए भी कितना कठिन होता है, गौरी ने सोचा था।
उसकी ट्रेन ने नौ बजे प्लेटफॉर्म छोड़ा था। प्लेटफॉर्म पर बहुत भीड़ थी। दो ट्रेन साथ साथ छूट रही थीं। अपने कंपार्टमेंट में चढ़ते हुए गौरी को याद आया कि उसने सुबह मिले गुलदस्ते को मिसेस घोष को नहीं दिया था। फिर आना, मिसेस घोष ने उसके कंधे को सहलाया था। आपसे मिलने ज़रूर आऊँगी, अपनी बिटिया को भी ले आना। गौरी को लगा था कि अगर उसके पास वक्त होता तब वो मिसेस घोष को अपने बारे में, अपने इधर के जीवन के बारे में सब कुछ बता सकती थी। कई दिनों से उसने अपने इस समय की ज़िंदगी के बारे में किसी से भी कुछ साझा नहीं किया था। कितना कठिन रहा है गौरी का इधर का जीवन, क्या क्या नहीं गुजरा है उसकी इधर की ज़िंदगी में। पर क्या वो मिसेस घोष से वो सब कह पाती? उन बातों को दोहराना, उन पर लौटना उसके लिए इतना आसान बना रहता। कुछ ही देर में गौरी को नींद आने लगी थी। उसकी पिछली रात भी ट्रेन में ही बीती थी। टूटती बिखरती नींद के साथ बीती थी। वो पहली बार अपनी बीमार बेटी को किसी और के भरोसे छोड़कर शहर से बाहर निकली थी। वो बरसों बाद अपने शहर से बाहर निकली थी। गौरी का पिछला पूरा बरस अपनी बारह बरस की बेटी की लंबी और गंभीर बीमारी का बरस रहा। अस्पतालों, दवाइयों, अनिद्रा, भय, आशंकाओं और आकांक्षा से भरा बरस रहा। परिवार से किसी का भी साथ नहीं मिला, बेटी के अपने पिता का भी नहीं। उसकी एक पड़ोसन जरूर उसके साथ बनी रही थी। ईश्वर है ना, वो कहती आई थी। लेकिन इतनी सी बच्ची और इतनी तकलीफ़ें, गौरी पूछती। उसका कोई बड़ा कारण होगा? मैं जानती हूँ कि तुम्हारी बेटी को कुछ नहीं होगा। उस पड़ोसन की बात सच साबित हुई। क्रिसमस आते आते उसकी बेटी संभलने लगी थी। साल की शुरुआत में उसने अपने पुराने दिनों को जीना शुरू कर दिया था। स्कूल जाने लगी, घर के कामों में अपनी माँ की मदद करने लगी। गौरी अपने अखबार के काम से जुड़ गई। अब धीरे धीरे बीमारी के वक्त लिया कर्ज चुकाया जा रहा है। गिरवी रखे गए एक दो गहने भी छुड़ा लिए गए हैं। मुझे भगवान पर पूरा भरोसा था, पड़ोसन कहती रहती है। अब मेरा किसी पर भी भरोसा नहीं रहा, गौरी मन ही मन सोचती, लेकिन किसी से भी कहती नहीं है। पर न जाने क्यों मिसेस घोष की ममतामयी निगाहों में ऐसा कुछ देखा था कि उनके सामने अपनी तकलीफ़ों की पोटली खोलने की लालसा जागी थी। कभी कभार ऐसा होता है, छोटी सी मुलाकात में ही हमारा किसी आदमी पर गहरा भरोसा जन्म ले लेता है। उसके सामने अपनी समूची ज़िंदगी को खोलकर रख देने की तमन्ना जगती है। फिर आना, मिसेस घोष दोहराती रही थी। मिसेस घोष के दो शब्द गौरी के कानों में बार बार अपनी जगह बनाते रहे थे। रात में ट्रेन की बर्थ पर गौरी की नींद खुली थी। उसे भ्रम हुआ था कि कोई उसके कान में फिर आना कह रहा था। सुबह सुबह उसने सपने में देखा कि उसकी माँ उसके पुराने मकान की दहलीज पर खड़ी हुई हैं और गौरी अपने सूटकेस के साथ दहलीज के करीब। उसकी माँ उसके सिर पर हाथ रखते हुए कह रही हैं, फिर आना।
अपनी माँ का अपने सपने में आना गौरी के लिए इन दिनों की एक बड़ी सांत्वना रही है। बहुत दिनों के बाद भले ही स्वप्न में उसने अपनी माँ के उस चेहरे को देखा जो उनकी मृत्यु के वक्त का चेहरा था। मरते वक्त अम्मा बुखार में तप रही थी। गौरी के गाल को सहलाता अम्मा का दाहिना हाथ गर्म था। गौरी अस्पताल ले जाते हुए अम्मा को पानी पिलाती रही थी। अम्मा ऑटो में ही नहीं रही थी। नर्सिंग होम के डॉक्टर ने उनके मरे हुए हाथ को छुआ था। माँ गई और गौरी एकदम अकेली हो गई। दादा, दादी, पिता और भाई पहले जा चुके थे। अपनी माँ की मृत्यु के समय गौरी बीस की रही होगी। अब वो सैंतीस के करीब पहुँच रही है। बारह बरस की बच्ची की माँ, एक छोटे शहर की जर्नलिस्ट, जो कल ही एक दूसरे छोटे शहर में पत्रकारिता की चुनौतियों पर अपना वक्तव्य दे रही थी। बरसों पुराने अपने उस मकान को देख रही थी जहाँ वो बीस बरसों तक लगातार रहती आई थी। अब वो मकान जर्जर पुराना हो चुका था, उसके पड़ोस का पेड़ कट चुका था। कुछ दिनों बाद उस मकान को भी टूटना था। टूटने के पहले उसने अपने बचपन के उस मकान को देख लिया था। ये भी गौरी के इधर के जीवन में एक बड़ी सांत्वना रही। इधर के अपने जीवन में गौरी के लिए ऐसी छोटी छोटी तसल्लियों की अपनी जगहें रहती आई हैं। अब उसे रोज़मर्रा की ज़िंदगी इस तरह की छोटी छोटी तसल्लियों की तरह का सुख दे जाती हैं। जैसे मार्च की ये सुबहें जब आकाश से धरती तक का सौंदर्य देखते ही बनता है। जैसे मिसेस घोष का गौरी को अपने हाथ जोड़कर ये कहना कि फिर आना, या गौरी का स्कूल का अपना बैग लिए हुए सीढ़ियों से उतरती हुई अपनी बिटिया को देखना। धीरे धीरे उसका अपने उन स्वप्नों से रिश्ता टूटता जा रहा है जिन्हें अपनी बिटिया की लंबी बीमारी से पहले वो अपने लिए, अपने परिवार के लिए देखती आई थी। उन सपनों में उसका अपना मकान था, अपनी बेटी को किसी नामी गिरामी स्कूल में दाखिला दिलवाना, अपना अखबार में प्रमोशन और किसी दूसरे अखबार में काम करने की आकांक्षा। इधर के दिनों में कभी कभार गौरी को ये भी लगता कि उसे वही सब करना चाहिए जिसे वो करती आई है, कर सकती है, अपने और सिर्फ अपने भरोसे कर सकती है, अच्छी तरह कर सकती है। ये होता है, ऐसा होता है, हमारा मन ज़्यादा बेचैनियाँ नहीं चाहता है, हमेशा साथ रही भागम भाग से दूर निकल जाना चाहता है। कल सुबह भी गौरी का मन उस इमली के पेड़ के नीचे बैठकर घंटों गुजारने की लालसा लिए हुए था। वो उस पेड़ को कुछ देर तक अपने हाथ में सहलाती रही थी। उस पेड़ को छूते हुए गौरी की आंखें नम होने लगी थीं। पेड़ के तने से उसके बीते हुए दिन बाहर आ रहे थे। इस वक्त गौरी इमली के पेड़ के आसपास खड़े हुए अपने बचपन को देख रही है, महसूस कर रही है। उसकी बिटिया स्कूल जाने के लिए सीढ़ियाँ उतर रही है। ये मार्च की सुबह है, होली के आसपास का एक दिन जब पेड़ों से पत्ते झड़ते हैं, जब ट्रेन की खिड़की से पलाश के पेड़ों, पलाश के फूलों को देखा जा सकता है।
अभी आप सुन रहे थे वरिष्ठ कथाकार जयशंकर जी की लिखी हुई कहानी जो कुछ खो गया। स्वर दिया था मैंने, यानी सीमा सिंह।